रोज की तरह हमारे सामने आज भी IPL 2022 को लेकर आठ काफी बड़ी और important अपडेट्स हैं आज होने वाले KKR और RCB के भी इस मुकाबले इसके साथ ही कल के मुकाबले में controversial decisions और इसके साथ ही mid-season transfer के regarding भी काफी बड़ी अपडेट्स हैं जो कि आप लोगों को बिल्कुल भी skip नह मारे आज की दिन की सबसे पहली अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं और ये अपडेट निकल कर आ रही है कल हुए मुकाबले के result के regarding जहां पर संवाइजर सेदराबाद और राजस्थान रोयल्स के बीच में मुकाबला के लागिया था और ऐसा लगा था कि शायद ये में वापस से close देखने को मिल जाए क्योंकि हाइज स्कोरिंग मैचेस हमें देखने को मिल रहे हैं लेकिन ये मुकाबला तो कुछ अलगी करवर्ट बदलता हुआ न जराया क्योंकि राजस्थान रोयल्स ने ना सिर्फ S.R.H. को हराया बलकि काफी ज़्यादा बुरी तरीक से पटका अगर वाशिंगंटन सुंदर के नौक को आप लोग हटा दो तो S.R.H. की बैटिंग में भी कुछ नहीं था और ऐसे में आरार की टीम पॉइंट स्टेबल में आ चुकी है नमबर वन पर वहीं संवाइजर सेदराबाद की टीम पॉइंट स्टेबल में जा चुकी यानि की कोलकाता नाइट वाइडर्स और RCB के बीच में आज हमें मुकाबला देखने को मिलेगा जहां एक तरफ RCB की टीम अपने पहले मुकाबले में हार कर आ रही है हलाकि बैटिंग काफी अच्छी थी लेकिन बॉलिंग की वज़ह से बी वहीं दूसरी तरफ कोलकाता न देखने को नहीं मिलने वाले क्योंकि इनके पहरे मुकाबले में जो अनवेलेबल प्लेयर्स थे सिमिलर्ली वह इस मुकाबले में भी आपको अनवेलेबल रहते वे नजर आएंगे तो ऐसे में कोई बहुत ज़्यादा चेंजिस आप लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते प्ल दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 भी भेजने वाले हैं थोड़ी देर में तो भी डिस्क्रिप्चन में दिये गए लिंक से हमारी टेलीग्राम चैनल को जरूर जोइन कीजिए आगे बढ़ते हैं वाइस बात करते हैं हमारे आज के दिन की तीसरी वड़ी अपडेट जो की न प्लेइबल नहीं होंगे यानि की हम पूरे होपफुल है कि मिचल मार्च अपनी इंजरी से रिकवर हो जाएंगे और वो डैली की टीम के साथ जोड़ेंगे और मिचल मार्च यहसा प्लेयर जिस तरीके की फॉर्म में चल रहा है उसके हिसाब से डैली कैपिटल्स की टीम के अगे बढ़ते हैं गाई जो बात करते हैं हमारे आज की दिन की चौती बड़ी अपडेट जो की निकल कर आ रही है कल हुए मुकाबले में एक काफी जादा वाइरल हो रहा है सोचल मीडिया के उपर अगर आप लोग उने मुकाबला लाइब देखा हो तो वहाँ पर जब के बाइर ने डिसेजन बताया कि बॉल उनके हाथ में थी और उनकी हाथ के ऊपर ही ये बॉल जंप हुई है तो इसकी वजह से उन्हें कहा कि उनकी फिंगर अंडर दा बॉल थी और इसकी वजह से देवदत पार्डिकल के स्कैच को क्लीन करार दिया गया विलियमसन आउट हो लेकिन SRH के फैंस का मानना है कि ये साब साब केमरे के उपर दिख रहा था कि बॉल ग्राउंड को टच कर रही थी और उस ताइम पर अगर विलियमसन का विकेट ना जाता तो शायद SRH की टीम जादा बैटर फाइट पुट अप कर पाती राजस्तान रोयल्स के टीम के सामन कॉमेंट करके आप लोग उताईए आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आप लोग सहमत हो इस डिसिजन से की केन विलियमसन को आउट दिया गया या फिर आपको लगता है कि वो नौट आउट थे आगे बढ़ते हैं काई ज़र बात करते हैं हमारे आज के दिन की पांच भी निकल कर आई है और विराट कोली दरासल इस खिताब को लगातार दूसरी बार जीच चुके हैं अगर आप 2021 के बात करो वहाँ पर भी भारत के सबसे बड़े वेल्यूट सेलेब को इनको अवर्ड मिला था इसमें बॉल्यूट के एक्टर्स भी कमबाइंड है और क्रिकेट क के दिन की चठी वड़ी अपडेट जो की निकल कर आ रही है एप डिवल्यूर्स के रिगार्डिंग जहां पर विराट कोली ने बताया है कि अपने रिटायर्मेंट के बारे में एप डिवल्यूर्स ने जैसे ही डिसीजन लिया था कि वह इस चीजिस की अनौन्समेंट करें है और विराट कोली ने जब यह सुना तो विराट कोली उस चीज़ को बिलीव नहीं कर पाई क्योंकि उन्होंने कहा एप डिवल्यूर्स के साथ इतने सालू से उन्होंने क्रिकेट खेली है और उनके बीच में काफी अच्छा बॉंड है एक दूसरे को भाई कंसिडर करते ह और ऐसे में विराट कोली ने कहा कि उनकी जिंदगी के अपसर डाउंस में एक एक एंसान रहे हैं जो कि हमेशा उनके साथ थे उन्होंने उनको काफी क्लोजली देखा है तो ऐसे में यह इमेजिन कर पाना की एक डिवल्यूर्स के साथ अब आगे नहीं क्यल पाएंगे इसस अपडेट है RCB के टीम सेलेक्शन के रिगार्डिंग जहां पर कुछ घंटे पहली ही अपडेट निकल कर आईए कि RCB के टीम कंसिडर कर रही है सुयस प्रभुदेशाई को अपनी टीम में प्लेइंग 11 में खिलाने को लेकर दरसा अगल आपको याद हो तो RCB की टीम में ला साफीन की कमाल की रही थी लेकिन ऐसे में जब आपकी ओपनिंग डिलिवर नहीं कर पाईगी जब टॉप वर्डर डिलिवर नहीं कर पाएगा उस केस में आपको अपनी बैटिंग को और भी स्ट्रॉंग करना है और बहुत सारे RCB के फैंस का ये भी ओपीनियन था कि RCB की ट के रिगार्डिंग जहां पर आप लोग जानते हैं कि हर साल IPL में हमें मिट सीजन ट्रांसफर विंडो देखने को मिलती है जिसके तहर्र कुछ प्लेयर्स हमें ट्रेड होते हुए देखने को मिलते हैं एक टीम से दूसरी टीम में हलांकि लास्ट के एक दो साल में इस चीज से अभी तक इस चीज की अनॉंस्मेंट नहीं हुई है और आप में से जो भी लोग मिट सीजन ट्रांसफर विंडो का इंतजार कर रहे हैं हम आपको बता दे कि मिट सीजन ट्रांसफर विंडो अभी इतनी चल्दी अनॉंस नहीं होगी जब हर एक टीम अपने 5 या फिर 6 मु वीडियो में पता के लिबाव आई